A warm welcome to my channel. Well दोस्तों, जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये वीडियो स्पेसिफिकली मैं सारे रिटेल इन्वेस्टर्स लोग के लिए बना रहा हूँ जिन्होंने DHFL का होल्डिंग अभी भी रखा हुआ है। दोस्तों, ये दीवान हाउसिंग finance लिमिटेड अगर आपको याद होगा तो इसमें बहुत सारे ट्रिब्यूनल केसेस या फिर आप बोल सकते हो बहुत सारे डिफ़ॉल्टर केसेस लास्ट 1-2 साल से चल रहे हैं। काफ़ी सारे कंपनियों ने इन पे लॉ सूट भी फाइन करके रखा हुआ है, जिसके चलते बहुत ज़्यादा ये डेफिसिट में है। हालांकि कंपनी में बहुत ज़्यादा टर्बुलेंस ने आपने देखा होगा कि एक समय पे ऐसा हुआ था जब stock का वैल्यूएशन ऑलमोस्ट 8-9 रुपये का हो गया था। वहाँ से अपर सर्किट लगते लगते ये 250-260 के लेवल तक भी पहुँच चुका है। जस्ट मार्च में ये 8-9 रुपये के भाव पे था, वहाँ से इसने 250-260 का लेवल भी टच किया है, लेकिन फिर से अभी करेक्शन होते हुए ये 30 लेवल के भाव पे आ गया है। बट हमारे पास अभी ऐसे कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशंस आए हैं, ऐसा कोई न्यूज़ आर्टिकल आया है, तो वो न्यूज़ आर्टिकल्स क्या है एक्चुअली, मैं क्यों कह रहा हूँ कि यहाँ पे फिर से रिटेल इन्वेस्टर्स के साथ में एक बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ है। यहाँ मैंने हाईलाइट भी किया है बिग फ्रॉड। सो ये कहीं ना कहीं दोस्तों ये सेम स्टोरी फिर से रिपीट होता हुआ नज़र आ रहा है। अगर आपको याद होगा कुछ दिन पहले लक्ष्मी विलास बैंक में भी यही सेम सीन हुआ था। लक्ष्मी विलास बैंक भी एक इस पर ट्रिब्यूनल केस चल रहा था, इस पर भी काफ़ी ज़्यादा लोन था, काफ़ी ज़्यादा डिफ़ॉल्टर था। हालांकि बैंकिंग में कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ है, इसको टेक ओवर कर लिया गया है, इसके सारे काम बिजनेस वाइज वैसे के वैसे ही चल रहे हैं। लेकिन जो मेन इम्पैक्ट इसका हुआ है वो रिटेल इन्वेस्टर्स को हुआ है। जो इन्वेस्टर्स एक्चुअली अपने पैसे लगा के बैठे हुए हैं, जिन्होंने अपने शेयर्स खरीद के रखे हुए हैं, people who have been investing for a long time, people who are short term investors और people who are long term investors, they have stuck badly and they have not been able to come out of this situation. So this DHFL Dewan Housing Finance Limited is another story. Exactly same thing जैसा लक्ष्मी विलास बैंक ने आपको बना के दिया है, exactly same thing DHFL में भी रिपीट हो रहा है। तो उसमें हो क्या रहा है थोड़ा सा अगर हम ओवरऑल जान ले। सो दोस्तों अगर आप देखें तो investors baffled as DHFL had a market valuation of 941 crore on Monday. तो कल तक 941 करोड़ इसका मार्केट वैल्यूएशन था। रीज़न बीइंग जो stock है वो 30 रुपये के भाव पे trade कर रहा है, जो नंबर ऑफ शेयर्स आउटस्टैंडिंग है उसके हिसाब से कंपनी का वैल्यूएशन निकल के आ रहा है 941 करोड़। लेकिन जो सबसे बड़े बिडर्स है जो एक्चुअली इसको टेक ओवर करने का प्लान कर रहे हैं, जिनमें बड़े बड़े नाम है Oaktree, Piramal and Adani group, ये जो कंपनी है इन कंपनी ने इसका पूरा का पूरा बिजनेस वैल्यूएशन किया है। एंड इनके वैल्यूएशंस के हिसाब से इनका कहना यह है कि जब ये कंपनी को टेक ओवर करेंगे तो बेसिकली ये जो value कर रहे हैं share को, they are valuing it as a zero. So all three bidders, Oaktree, Piramal and Adani, have valued the housing finance company shares at zero. इसका मतलब क्या है कि वो ये कह रहे हैं कि कंपनी का जो वैल्यूएशन है, कंपनी का जो डेफिसिट है, कंपनी का जो डेट है, कंपनी का जो भी मार्केट में कर्जा वगैरह है, उसको अगर हम सेटल करें, उसके बाद अगर कंपनी का वैल्यूएशन निकालें तो एक्चुअली कंपनी का वैल्यूएशन कुछ भी नहीं है। तो टेक ओवर अगर वो करते हैं, अगर वो कंपनी का बिजनेस को एक्वायर कर लेते हैं, तो एक्वायर करने के बाद में होता ही है कि वो कंपनी का बिजनेस तो कंटिन्यू करेंगे ही, क्योंकि उसके जो भी सिस्टर्स का बिजनेस है, जो भी उसके प्रोडक्ट्स है, सारे के सारे वो अपने पेरेंट कंपनी के अंडर में ले लेंगे। लेकिन जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, जिनके पास कंपनी का शेयर्स रखा हुआ है, जिनके पास कंपनी का वर्थ है, कंपनी में जिन्होंने पैसे लगाए हैं, वो पैसे वो बता रहे हैं कि उसका कोई वैल्यूएशन नहीं है, क्योंकि कहीं ना कहीं शेयर होल्डर्स के पास जो भी पैसे हैं उससे रिटर्न में एज सच कंपनी को कुछ नहीं मिल रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा एक कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट है जो कि ये सारे के सारे बड़े बिडर्स ने बताया है। हालांकि इस पर कोई 100% अभी कोई नोटिफिकेशन अभी नहीं आया है कि एक्चुअली ऐसा होने वाला है कि नहीं, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा चेंज है एंड बहुत बड़ा एक सर्कुलर है, बहुत बड़ा एक नोटिस है जो कि पब्लिकली अनाउंस होगा, तभी जाके कंपनी कोई स्टेप्स ले सकती है। So it's when the company will be offered to the highest bidder by January 14। तो ये डेट भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप में से जैसे मेरे काफ़ी सब्सक्राइबर हैं, काफ़ी मेरे दोस्त भाई हैं जो मुझे अलग से पिंग करके भी पूछ रहे हैं, क्योंकि उनका भी DHFL में काफ़ी ज़्यादा होल्डिंग है। मैं अगर अपनी पर्सनली खुद की होल्डिंग की बात करता हूँ बताऊँ तो मैंने लास्ट टू लास्ट वीक ही अपना पोजीशन एग्जिट कर लिया। मैं अच्छा खासा profit में था तो मुझे लगा profit बुक करना चाहिए था, क्योंकि इसमें बहुत सारा अनसर्टेनिटी है। कोई भी कंपनी जिसमें ट्रिब्यूनल केस चल रहा है, NCLT case चल रहा है, डिफ़ॉल्टर केस चल रहा है, तो उसमें थोड़ा बहुत अनसर्टेनिटी डेफिनेटली रहता है। तो एक तो रिस्की हो जाता है, जहाँ पैसे बनने के बहुत ज़्यादा चांस तो हो रहते ही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं लॉस होने का भी चांस बहुत ज़्यादा रहता है। तो मैंने उतना रिस्क लिया नहीं है, I have actually exited out of this. तो अगर आपको कहीं ना कहीं मौका मिलता है, अगर लोअर सर्किट से हट के अगर कहीं भी आपको दिखता है कि थोड़ा सा सेलिंग स्टार्ट हुआ है, I would say कि आप इस काउंटर से जितना जल्दी हो सके आप यहाँ से निकल जाओ, क्योंकि ये एक रिस्की काउंटर है। ऐसा हो सकता है कि बाद में फ्यूचर इसका अच्छा हो, बाद में एक्वायर करने के बाद में कंपनी अच्छा करे, but that is a distant future. आपके पास अगर capital होगा तो you will again get an opportunity, because अभी जो ये बड़े फर्म्स हैं उनका ये क्लियर कट स्टेटमेंट है, not a penny to equity share holders as DHFL bidders value firm shares at zero. तो ऐसा अगर हो गया एंड वो एक्वायर कर लिए, इस कंडीशन पे वो एक्वायर करते हैं कि that they will value the share holders valuation as zero, in that case होगा क्या, whatever shares, whatever number of shares you are holding in the company, that asset will actually become zero and you will not have any ownership on the company. So it's better to save your cash, because as everybody say cash is king. So protect your capital. If you get an opportunity to come out of this counter, make sure you sell your position and come out of this counter. Keep your money handy whenever you get an opportunity. आपको फिर से मौका मिलेगा नया एंट्री करने के बाद में, but that is a distant dream. And देखा जाए तो सेंसेक्स में और निफ्टी में मिला के there are like 8-9 thousand companies जो indianstockmarket में trade होते हैं। तो इस कंपनी के साथ ज़्यादा रिश्ता लगाव रखने का कोई लॉजिक नहीं है। कंपनी में प्रॉब्लम हो रहा है तो इससे निकल जाना ही मेरा सजेशन होगा। तो दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। मुझे लगा कि ये थोड़ा ज़रूरी वीडियो है, थोड़ा न्यूज़ आइटम टाइप ही है, लेकिन जो भी मेरे पास इन्फॉर्मेशन है मैंने आपके साथ शेयर किया। उम्मीद करता हूँ ये काम का इन्फॉर्मेशन है। अगर कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही मैंने Twitter Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर आपको लगता है कि कंटेंट अच्छा है एंड आप ऑल्सो चाहते हो आप मेरे रियल टाइम ट्रेड्स को भी फॉलो करो, मैं कौन से शेयर्स बाई कर रहा हूँ, सेल कर रहा हूँ या फिर कोई भी investment रिलेटेड, सो आप मेरे प्राइवेट चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो। दोस्तों वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद and you have a lovely day ahead.